हलो एवरीवन प्रीज सब्सक्राइब माई चैनल एंड हिट दा बेल आइकन तो गेट आल नोटिफिकेशन आज हम लो क्लास 6 एन्सी आटी साइंस के चैप्टर सेकेंड को पढ़ रहे हैं जो की था कॉंपोनेंट ओफ फूड यह इसका सेकेंड पार्ट है उस सेकेंड चैप्टर का यह सेकेंड पार्ट है तो यहाँ पर हम देख रहे हैं लिखा है वाट डू वेरियस न्यूट्रियंट्स डू फोर आवर बॉड़ी जो अलग अलग तरीकी का न्यूट्रियंट्स के बारे में हमने पढ़ा पिछले पार्ट में जिसमें कार्बोहाइ तो कह रहा है कि कार्बोहाइड़ेट मेंली प्रोवाइड एनर्जी टू आवर बॉड़ी कह रहा है कि कार्बोहाइड़ेट जो है उसका काम क्या है हमारे बॉड़ी को एनर्जी प्रोवाइड कराना fat also gives us energy कह रहा है कि fat भी जो होता है वो भी हमें क्या करता है energy देता है in fact fats give much more energy as compared to the same amount of carbohydrate कह रहा है कि अगर हम बात करें तो fat जो है वो carbohydrate से हमें ज्यादा energy देता है अगर मान लिजी हम ऐसा 2 food ले लेते हैं कोई 2 food ले लेते हैं एक में हमें carbohydrate मिल रहा है और एक में हमें fat मिल रहा है दोनों same quantity में है जितना हमें carbohydrate मिल रहा है उतना हमें fat भी मिल रहा है अगर हम energy की बात करें तो carbohydrate से जादा energy हमें fat से मिलेगी कह रहा ही कि वैसे फूड जिसमें fat और carbohydrate होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, energy giving foods कहते हैं, figure में दिखाया है figure 2.3 and 2.4, क्या रहा है, protein are needed for growth and repair of our body, protein का काम क्या होता है, protein हमारे body को, अगर हम उस food को खाते हैं, जिसमें ज्यादा protein होता है, तो protein का काम यह होता है, कि हमारे body को grow करने में help करता है, और हमारे body को repair करता है, repair means, अगर हमारे body पे कहीं चोट लग जाती है, तो protein क्या करता है, उस घाव को, उस चोट को जल्दी भरने में मदद करता है, तो protein हमारे लिए, हमारे body के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो यहाँ पे example में, आप carbohydrate का example देख सकते हैं, sweet potato, potato, sugar cane, papaya, melon, mango, mage, wheat, rice, बाजरा, इस सब से हमें क्या मिलता है, carbohydrate मिलता है, यहाँ पे जो दिया है, जैसे sunflower oil, mustard oil, coconut oil, soybean oil, ground nuts है, nuts है, तील है, और यहाँ पे क्या है, सम, यहाँ पे meat है, fish, घी, milk, butter, cream, यह सब क्या है, यह जो उपर oil है, यह हमें प्लांट से मिलता है, तो यह fat है, oil में हम जानते कि fat पाया जाता है, तो यह हमें fat देता है, यह जितने हैं, और नीचे वाला जो भी दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे meat, घी, milk, cream, butter, यह animals से हमें मिलता है, और इस से भी हमें क्या मिलते हैं, fat मिलते हैं, कह रहा है कि food containing protein are often called body building food, कह रहा है कि जो भी food उसमें, वो भी food जिसमें protein पाया जाता है, उसको हम body building food कहते हैं, क्योंकि जो protein होता है, वो हमारे body को growth करने में, grow करने में help करता है, और repair करता है, यहाँ पे कुछ example दिये हुए protein के, यहाँ उपर हम देखेंगे, जैसे gram, चना हो गया, monkey दाल, दाल, bean सो गया, soya bean, pea, यह हो गया, यह हमें plants से मिलते हैं, और animals से meat, fish, paneer, milk, eggs, इन सबसे हमें क्या मिलता है, protein मिलता है, आगे हम लोग देखते हैं, हमने fat के बारे में पढ़ा, fat, fat और carbohydrate हमारे body को energy देते हैं, protein हमारे body को repair करता है, और growth में help करता है, अब हम पढ़ते हैं, vitamins के बारे में, vitamins help in protecting our body against disease, जो vitamin होता है, वो हमारे body को disease से, बीमारियों से लड़ने में क्या करता है, मदद करता है, vitamins also help in keeping our eyes, bones, teeth and gums healthy, vitamins और क्या करता है, हमारे eyes को, bones को, teeth और gums यानि मसूडे को healthy रखता है, vitamins are of different kinds, known by different names, कह रहा है कि vitamin जो अलग-अलग, vitamin के अलग-अलग नाम है, जैसे कि vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E और vitamin K, कह रहा है कि there is also a group of vitamins called vitamin B complex, कह रहा है कि एक vitamin का पुरा group है, जिस vitamin को उस group को क्या कहते है, B complex, जैसे उसमें B1, B2, B6, B12, इन सारे vitaminों के नाम है, तो इन्हें हम B complex कहते हैं, कहरा our body needs all type of vitamins, कहरा हमारे body को हर टाइप की vitamin की जरूरत होती है, इन small quantity, थोड़े से quantity में, जैसे कि fat की थोड़ी सी जरूरत है, protein की भी जरूरत है, vitamin की भी जरूरत होती है हमारे body को, तो आखिर vitamin का काम क्या होता है, तो हमने पढ़ा कि vitamins जो होता है, हमें disease से लड़ने में help करता है, जैसे कि vitamin A keeps our skin and eye healthy, vitamin A का काम क्या होता है, हमारे skin को और हमारे eyes को healthy रखने में ये मदद करता है, अगर हमें कोई बिमारी हो जाती है, जैसे इस eyes में कोई problem हो गई, तो उन सारे चीजों को खाना चाहिए, food को खाना चाहिए, जिसमें vitamin A ज़्यादा होते हैं, ताकि हमारे eyes जल्दी से क्या होए, repair हो जाए, हमारी जो भी problem होई है, eyes में वो जल्दी दूर हो जाए, vitamin C helps body to fight against many diseases, vitamin C भी क्या करता है, हमारे body को help करता है, बहुत सारे बिमारी हों से लड़ने में, vitamin D help our body to use calcium for bones and teeth, कह रहा है, vitamin D जो है, हमारे body को help करता है, ताकि हमारा जो bones है और teeth है, वो calcium को क्या करें, use कर पाए, food that are rich in vitamin, different vitamins are shown, figure 2.6, 2.6 में आप देख सकते हैं, यह vitamin A किस से मिलता है, हमें carrot हो गया, fish oil, milk, papaya, vitamin B किस से मिलता है, liver, animals के जो liver हो गया, और यह rice हो गया, vitamin B हमें इन से मिलता है, vitamin C जो होता है, जितने में खटे चीज होता है ना, उन सब में vitamin C पाए जाता है, जैसे orange, tomato, guava, lemon, आमला, vitamin D है, तो vitamin D हमें fish, egg, butter, liver, milk, इन सब चीजों से vitamin D भी मिलता है, आगे हम mineral के बारे में पढ़ेंगे, कह रहा है कि minerals are needed by our body in small amount, कह रहा है कि minerals की भी हमारे body को थोड़े से मात्रा में जरूरत होती है, Each one is essential for proper growth of body and to maintain good health, कह रहा है कि सारी चीजों की थोड़े मात्रा में हमारे body को जरूरत होती है, ताकि हमारी body जो है वो proper तरीके से अच्छे तरीके से growth उसकी हो पाए, और हम अच्छा health जो है वो maintain कर पाए, यहाँ पर कह रहा है कि our body also prepare vitamin D in the presence of sunlight, कह रहा है कि हमारे body जो है हमारा जो body है, वो सूरे की रोशनी से यानि sun की light से भी vitamin D को produce कर सकता है, अब इसका यह मतलब नहीं कि आप हर टाइम धूप में जाके खड़े हो सकते हैं, इससे हमारे sun की जो harmful raises हैं, वो हमारे body को नुकसान पहुचा सकती है, इसका भी एक limit होता है कि हाँ इतने time तक, नहीं तो अगर आप हर टाइम चाहेंगे कि vitamin D मुझे मिले और anytime धूप में जाके खड़े हो जाते हैं, तो इसका ultra effect आप पे पढ़ सकता है, तो थोड़े से मात्रा में हर चीज की जरूवत होती है, some sources of different mineral are sun figure 2.10, per diarrhea 2.10 में कुछ दिये गया है, जैसे iodine किसे मिलता है, तो यह यहां पे fish दिया है, spinach दिया है, crab है, अदरक यहां पे ginger है, तो अगर हो जार्शोराजिंस आफॉस्खोरास किसे मिलता है, must मिल्क हो गया, बनाना हो गया, चिली, राइस, आइरन किसे मिलता है, तो आइरन स्पेनेच से मिलता है, लीवर हो गया, एपल हो गया, गुर में भी आइरन होता है, और हमें कैल्सियम किसे मिलता है, मिल्क और एक से मिलता है कैल्सियम, जो हमारे कैल्सियम हमारे बॉड़ी को क्या करते हैं, बोन्स और तीथ को मजब आप देख सकते होंगे, फीगर में मैंने कई सारे फीगर जैसे हम लोगों ने देखे, तो वही जो फूड था वो कई सारे विटामिन में आ रहा था, तो यानि हमारे जो भी हम फूड खाते हैं, उसमें एक से जादा विटामिन ये नूट्रियंस पाए जाते हैं, आपने उपर देखा हो गए कि जो रौ मेटरियल होता है, उसमें जादा होता है, उसका जो कांटिटी होता है, दुसरे के मुकाबले में जादा होता है, जैसे कि rice, rice में, rice has more carbohydrate than other nutrients, कहरा है कि rice में carbohydrate बाकी भी nutrients होते हैं, लेकिन carbohydrate जो होता है वो थोड़ा जादा होता है, उसमें जादा होता है, Thus we say that rice is a carbohydrate rich source of food, तो इससे हम कह सकते हैं कि जो rice है, उसमें क्या है, carbohydrate की मात्रा जादा है, और उसमें, उस rice से हमें carbohydrate जादा मिलता है, कह रहा है कि इन nutrient के बाद भी हमारे body को dietary fiber और water की ज़रूरत पड़ती है, dietary fiber क्या होते हैं, तो dietary fiber also known as rafage, dietary fiber को rafage की नाम से भी जाना जाता है, rafage क्या है, तो rafage is mainly provided by plant product in our food, कह रहा है कि जो भी plant product food होते हैं, जो हमें plant से food मिलते हैं, वो क्या होते हैं, हमें rafage provide करते हैं, जैसे कि whole grain हो गया, pulses, dal, potato, fresh fruit and vegetable are main source of rafage, यह क्या है, rafage के main source है, इनसे हमें ज्यादा rafage मिलता है, rafage क्या होता है, तो rafage जो होता है, does not provide any nutrients to our body, rafage हमारे body को कोई nutrients provide नहीं करता है, लेकिन, it is essential component of our food and add to its bulk, लेकिन यह हमारे food का बहुत ही जरूरी part है, जिसको खाना हमें जरूरी होता है, जो हमारे खाने में यह add होता है, this helps our body get right of undigested food, rafage का क्या होता है, कि अगर हमारे body में, अगर हमने कुछ ऐसा food खाया है, जो कि digest easily नहीं हो पा रहा है, तो अगर हम यह सारे चीजे खाते हैं, यह जरूराफेज खाते हैं, जो हमें प्लांट से मिलता है, यह उस खाने को digest करने में help करता है, जिसको हम dietary fiber भी बोलते हैं, आगे देख रहा है, कह रहा है कि water, water helps our body to absorb nutrients from food, water का काम क्या होता है, कि जो भी हम food खाते हैं, उनसे जो nutrients हमें मिलता है, water क्या करता है, उसको absorb करता है, it also helps in throwing out some wastage from body as urine and sweat, कह रहा है कि water जो है, हमारे body में, कोई भी अगर wastage है, मतब जो कि हमारे body को जरूरत नहीं है, उनको भी हमारे body से क्या करता है, वो बाहर निकालता है, urine और sweat के जरिए, यानि हम bathroom के जरिए, और जो हमें sweating, यानि पसीना होता है, उससे भी हमारे body के जो wastage product होते हैं, वो क्या होते हैं, निकल जाते हैं, normally we get most of the water that our body needs from the liquid, we drink such as water, milk and tea, कह रहा है कि हमारे body को जो water की जरूरत पढ़ती है, कि वो हम अधिकतर किसे ले लेते हैं, पानी पीकर, या दूद पीते हैं, तो उससे मिल जाता है, या चाय पीते हैं, क्योंकि वो liquid form में है, इन एडिशन, we add water to most cooked food, कहा जब हम खाना बनाते हैं, तो भी उसमें पानी की जरूरत पढ़ती है, तो उससे भी हमारे बॉड़ी को पानी मिलता है, water मिलता है, लेट सी इफ देर इस एनी अधर सोर्स विच प्रोवाइड वाटर टू आउर बॉड़ी, इसको हम लोग next पार्ट में करेंगे, आई होप आप सबको यहां तक का वीडियो समझ में आया होगा, और जो भी चीज़े उनका nutrients जो थे उनका क्या हमारे बॉड़ी को ज़रुवत होती है, तो आगे का जो पार्ट है वो हम लोग next वीडियो में पढ़ेंगे, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फ्रेंच के साथ से सेर करिएगा, थैंक यू,